तो हेलो एवरीवन, इतने सपोर्ट दिखाने के लिए thank you. तो, तो, तो मेरे पास कुछ कुछ क्वेश्चंस आए थे जिसमें से है कि तो what are the most popular 3D modelling softwares, ठीक है। तो वो 3D Modelling industry में, अ, मैं इसे मॉडलिंग इंडस्ट्री के बारे में बात करूँगा कि इस मॉडलिंग इंडस्ट्री में, अ, कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं। तो three D S Max, Maya, Houdini, Cinema four D, ZBrush और ऐसे बहुत सारे और भी है लाइक स्केचअप। तो अब इनमें मैं डेफिनेशन बताऊंगा कि कौन-कौन से कौन-कौन से चीज़ों में यूज़ होते हैं। और एक ZBrush भी है और Blender. Blender को, अ, पहले इग्नोर किया जाता था कि वो 3D Modelling soft industry के लिए नहीं बना है, इंडस्ट्री में इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। बट आज के जो यूथ हैं जो Blender अडेप्ट कर चुके हैं वो अब किसी भी इंडस्ट्री में जाते हैं तो अब वो Blender को रिकॉग्नाइज होने लगा है कि हाँ Blender पे भी मतलब अच्छे से अच्छा, अ, काम हम कर सकते हैं। जो मतलब माया और मैक्स पे जो काम हो सकता है वो सारे काम Blender पे भी हो सकते हैं। तो Blender को भी अब रिकॉग्निशन मिलने लगा है। तो सॉफ्टवेयर्स के नाम है Maya, three D S Max, Blender, ZBrush, Houdini, फिर हो गया अपना स्केचअप। तो आर्किटेक्चरल फील्ड में बेसिकली स्केचअप, अ, और हमारा three D S Max use होता है आर्किटेक्चरल फील्ड में। अगर आप, अ, कोई बिल्डिंग बना रहे हो या इंटीरियर सीन बना रहे हो तो आपको बेसिकली हाइट, विड्थ और, अ, डेप्थ के साथ खेलना पड़ता है और कितना हाइट होगा किसी रूम का, कितना विड्थ होगा वगैरह, वो सब आपका बेसिकली ऑटो कैड, ऑटो कैड भी हो गया, फिर थ्री डी एस फ्यूजन वगैरह और भी बहुत सारे हो गए, वो आर्किटेक्चरल फील्ड में ही वो जाते हैं। But three D S Max भी है जो आर्किटेक्चरल फील्ड में यूज़ होता है, और स्केचअप, स्केचअप और थ्री डी एस मैक्स अपना आर्किटेक्चरल फील्ड का है, बेसिकली आर्किटेक्चरल फील्ड में ही यूज़ करते हैं। और इसके साथ और भी कुछ कुछ हैं जो आर्किटेक्चरल फील्ड में आते हैं जिनका नाम है ऑटोडेस्क फ्यूजन, ऑटोडेस्क 360। तो ऑटोडेस्क के कुछ कुछ, अ, और भी हैं लाइक फ्यूजन हो गया, कैड हो गया, ये सारे चीज़ उधर, अ, अपना आर्किटेक्चरल फील्ड में जिसमें मतलब हमारा नंबर्स के साथ खेलने वाला काम होता है, तो उसमें जाते हैं ये सारे सॉफ्टवेयर्स। फिर दूसरे भाई ने हमसे पूछा है how do I get started with 3D Modelling. तो इसका बेसिकली आंसर ये है कि बस आप के पास कंप्यूटर होना चाहिए, यूट्यूब ट्यूटोरियल्स देखते रहो, यूट्यूब ट्यूटोरियल्स पे कैसे काम करते हैं, मतलब ट्यूटोरियल्स पे कैसे सिखाया गया है, कौन से टूल को कैसे यूज़ करते हैं, उसे आप सीख लो। अगर कोई भी इतने सारे जो सॉफ्टवेयर के मैंने नाम बताए उनमें से कोई भी, अ, आप आयरन मैन की सूट की तरह कोई भी एक सॉफ्टवेयर अपने लिए चूज़ कर लो जो आपको आप जिस पे कंपैटिबल हो आपका। हाँ, आप मैं बेसिक स्टार्टिंग के लिए मैं बोलूँगा कि आप स्टार्टिंग में कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर मत चूज़ करो। स्टार्टिंग में आप अगर चूज़ करना तो सिंपल, चूज़ करो जो यूज़र फ्रेंडली हो। वैसे तो सारे ही यूज़र फ्रेंडली है कि मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, बट अगर आप Blender से स्टार्ट करो या फिर मैं मैं नाम नहीं लूँगा, आपको जो सॉफ्टवेयर यूज़ करना है आप करो, खुली छूट है, आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हो। बट बेसिकली इन स्टार्टिंग मैंने माया से स्टार्ट किया था, माया और थ्री डी एस मैक्स से। बट इन लास्ट जब मेरे को Blender मिला, लाइक वो मेरे को मिला था थर्ड सेमेस्टर में, तो मेरे को थोड़ा इजी लगने लगा, तो मैं उस पर स्विच कर गया। आपको हो सकता है Blender हार्ड लगता हो, थ्री डी एस मैक्स या माया ईजी लगता हो, तो आप उस पर रह सकते हो। अब वो आपके ऊपर है कि आप उसको कैसे यूज़ करना चाहते हो। तो सॉफ्टवेयर्स आप अपने हिसाब से चूज़ करो, आपको जो पसंद है आप अपने हिसाब से use कर सकते हो। उसके हिसाब से आप ट्यूटोरियल्स देखो कि टोपोलॉजी पे कैसे काम करें, यूवी मैपिंग कैसे काम करें, मतलब कोई ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं, क्या करते हैं, क्या वगैरह नहीं करते हैं, टेक्सचर कैसे चढ़ाते हैं वगैरह, प्रैक्टिस करते रहो। बस यही इसका आंसर है कि how do I get started with 3D modelling. फिर तीसरा आएगा what are the different types of 3D modelling. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये वाला जो, ये जो क्वेश्चन है what are the different types of 3D modelling, ये बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है। इसमें बेसिकली हमारे पास दो तरह के 3D Modelling, पहले तो पॉलीगोनल मॉडलिंग, फिर दूसरा आता है हमारा नर्व्स एंड कर्व्स मॉडलिंग। तो पॉलीगोनल मॉडलिंग तो जो मैं आपको ट्यूटोरियल्स में दिखाते रहता हूँ वो होता है पॉलीगोनल मॉडलिंग, और कर्व नर्व्स एंड नर्व्स को use करके जो मॉडलिंग करते हैं वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल के थ्रू कि कैसे उसको use करते हैं, नर्व्स use करके कैसे काम करते हैं। या मैंने पिछले वीडियोस में अगर बताया भी होगा तो ठीक है, वरना मैं अभी दिखा देता हूँ कैसे use करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास बेसिक पॉलीगोनल मॉडलिंग में हमारे पास इतने सारे ऑप्शंस होते हैं, और कर्व, कर्व में हमारे पास अलग-अलग तरह के कर्व है। मैं पाथ कर्व use करके दिखा देता हूँ, आप कोई भी कर्व use कर सकते हो। तो जैसे कि ये सिंपल सा आप देख रहे हो जस्ट एक लाइन है, बट मैं लाइन को अलग-अलग तरफ से कर दूँ तो आप देख रहे हो अब इसमें कर्व बनते जा रहा है, धीरे-धीरे अपना अलग-अलग अपना शेप ढाल रहा है। जैसे जैसे मैं एक्सट्रूड करते जा रहा हूँ, एक वर्टेक्स को प्रेस करके ई प्रेस कर रहा हूँ तो एक्सट्रूड हो रहा है वो। तो ये होता है, आप इस तरह से भी कुछ कुछ करके आप अपना अलग एक शेप क्रिएट कर सकते हो। जैसे एक बेसिक शेप होता है हमारे पास जो कि होता है हमारा ये स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स में जो होगा, बट आप कर्व्स मॉडिफायर use करके अपने अपने हिसाब से शेप बना सकते हो। अब इस एक बार ये शेप क्रिएट हो गया तो अब आपके ऊपर आप इसे कैसे use करना चाहो। अब आप इसे पाइप, इससे रोप बनाना चाहो, पाइप बनाना चाहो, आप किसी भी तरह से इसे use कर सकते हो। लाइक मैं इसे पाइप बना के दिखाता हूँ पहले तो। तो मैंने एक शेप दे दिया था, अब इस शेप का मेरे को तार चाहिए था या पाइप चाहिए था, आप जो बोल सकते हो। तो मेरे को मैंने ये बना दिया।
तो नर्व्स एंड कर्व्स का यही काम है, बस आपको एक, एक बस किसी भी तरह का आपको एक शेप क्रिएट कर देना है और आप उसके बार के साथ खेल के ये क्रिएट कर सकते हो। या फिर आप एक मान के चलते हैं मैंने ये पाथ क्रिएट कर दिया, अब इससे मैं कन्वर्ट टू मैश कर दूंगा तो ये पूरा वर्टेक्स में चेंज हो गया। मेरे पास अब वो जो कर्व का जो मॉडिफायर था या कर्व्स के जितने ऑप्शन थे वो गायब हो गया। अब इससे सिर्फ मैश बन सकता है। तो अब इससे एक मैश बना के देखते हैं। ई प्रेस करके जेड प्रेस किए तो ये एक प्रॉपर मैश बन गया। मैंने एक जस्ट एक लाइन ड्रॉ किया था और उससे मैश क्रिएट हो गया। आप इसे अपने हिसाब से अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो मैं जस्ट एक एग्जांपल दिया कि कर्व मॉडिफायर से आप कैसे काम कर सकते हो, तो ये एक सिंपल सा एग्जांपल है कि आप कर्व मॉडिफायर का कैसे यूज़ कर सकते हो। अब हम आते हैं चौथे क्वेश्चन पे। तीसरा हमारा कंप्लीट हो गया। Add textures, how do I add textures to my three D model. तो टेक्सचर्स ऐड करने के अलग-अलग तरीके होते हैं अलग-अलग सॉफ्टवेयर में। थ्री डी एस मैक्स में, माया में होता है कि आपका एक मटेरियल टैब होता है, उसमें आपको मटेरियल पे क्लिक करके जो आपके पास पी बी आर मेटेलिक है या बेस कोई भी गूगल से उठाया हुआ इमेज है, आप उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो और फिर उस मटेरियल को आप ऑब्जेक्ट पे ड्रैग एंड ड्रॉप करो तो वो मटेरियल अपने आप चढ़ जाता है। बेस्ड ऑन आपका यूवी कैसा है उस हिसाब से वो चढ़ जाएगा। और Blender पे है कि इमेज टेक्सचर इंपोर्ट करो, तीन चार इमेज टेक्सचर आपका जो मिलता है पहले से उसको इंपोर्ट करो, नोड्स के साथ ज्वाइन करो और आपका काम हो जाता है। तो वो अलग-अलग सॉफ्टवेयर में अलग-अलग तरह के होते हैं कि आप टेक्सचर कैसे ऐड कर सकते हो। आपको बने बनाए मिल जाएंगे या गूगल से आप उठा लो टेक्सचर को, तो वैसे में आप टेक्सचर ऐड कर सकते हो। मैंने अपने कुछ कुछ वीडियो में Blender के बारे में बताया है, बट माया के भी बारे में वैसे ही है कि आप जैसे कोई भी गूगल से उठाया टेक्सचर, ब्रिक का टेक्सचर मान के चलते हैं आपने उठाया और आपने उसे माया के मटेरियल व्यू में इंपोर्ट कर दिया और वहाँ से मटेरियल वाला जो बॉल होता है उसको उठा के ड्रैग एंड ड्रॉप कर दोगे आप तो वो मटेरियल उस पर चढ़ जाएगा जो आपका ऑब्जेक्ट बना बनाया होगा। तो मेरे को माया का ज़्यादा नॉलेज नहीं है, पर जितना भी नॉलेज है मैं आपको बता सकता हूँ कि ऐसा कुछ होता है। तो अगर ऐसा नहीं भी होता होगा तो सॉरी, मेरे को नहीं पता अभी न्यू फीचर्स में क्या है, बट जितना मेरे को पता है मैं बता बता रहा हूँ, जहाँ तक मेरे को पता है उतना। गलत सही भी हो सकता है, इसकी भी गारंटी मैं नहीं लेता हूँ कि सारी चीज़ मैं बता रहा हूँ वो गलत होगा या सही होगा, बट जहाँ तक मैंने पढ़ा है उतना वहाँ तक का मैं बता सकता हूँ। Blender में मैंने जितना बता रहा हूँ मैं वैसे ही होता है। और माया मैक्स का मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ, मैं कंफ्यूज नहीं हूँ बट हाँ मेरे बहुत पहले मैंने पढ़ा था, अभी मैं भूल गया हूँ या थोड़ा बहुत याद, अगर मैं जो बोल रहा हूँ सही होगा तो सही है, अच्छी बात है। तो अब आते हैं हम अगले क्वेश्चंस पे। How do I make my model more realistic. Okay, तो हमारे एक फ्रेंड का ये क्वेश्चन आया कि how do I make my model more realistic. तो अब इसके बारे में बात करते हैं, ये हम कैसे कर सकते हैं।
तो हम अपने मॉडल को रियलिस्टिक दिखाना चाहते हैं तो हमें ध्यान देना पड़ेगा कि हमें छोटे से छोटे चीज़ों पे, जैसे हमारे पास मान के चलते ये बेस शेप है, ठीक है, ये मेरे पास ईयरफोन्स का है तो केस है। तो अब जस्ट ये आप बस इसके डिज़ाइन को मत देखो कि यहाँ पे कैसा डिज़ाइन है या फिर नाम मत देखना, तो मैं ये पीछे से दिखाता हूँ। ये जस्ट आप एक शेप समझ लो, ठीक है, हर साइड से अगर मैं दिखा रहा हूँ तो आप ये बस एक शेप देखो, ठीक है। तो मान के चलो ये आपने एक शेप क्रिएट कर लिया। अब उसके बाद आप धीरे धीरे डिज़ाइन पे जाओ, लाइक बीच में लाइन है ऐसे करके, तो आप बेवल मार के थोड़ा सा उस पर लाइन डालने का क्रिएट करोगे। फिर इस तरह का कुछ पैटर्न क्रिएटेड है, लाइक बूमरैंग या वैसा कुछ लाइन क्रिएटेड है दोनों साइड से, तो आप वो क्रिएट कर सकते हो। डिटेलिंग मतलब आप लाइटिंग के साथ खेल सकते हो। इसमें डिटेलिंग में वही आ जाता है कि आप अपने रियलिस्टिक, अपने काम को रियलिस्टिक कैसे दिखा सकते हो, तो उसमें डिपेंड करता है आपका आ, कि आप मॉडल में कितना कितना जूम कर करके आप कितना अच्छे से वेल डिटेल्ड काम किए हो, और लाइटिंग कैसा दे रहे हो, और रेंडर कैसा, मतलब किस तरफ से कैसा शॉट निकाल रहे हो, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं इन दी एंड। जब आपको रियलिस्टिक लुक चाहिए तो हर एक चीज़ें मैटर करती है। लाइक मेरे पास एक माउस है लॉजिटेक का, इसमें मैंने मान के चलते हैं बेस माउस क्रिएट कर दिया। अब इसमें हमें डिटेल्स देना है, तो मैं यहाँ पे माउस में देता हूँ कि लाइक यहाँ पे थ्री एमिशन ये निकल रहे हैं, ये हो गया डिटेल। फिर पीछे में अगर मैं इसमें दिखाऊं तो ये देख रहे हो आप, एक इस तरह का बम्पीनेस है यहाँ पे, तो ये इसको कहते हैं डिज़ाइन। आप ये बेस शेप क्रिएट कर दो, इसको कहते हैं मॉडल। बट इसके बाद आप इस पे कितना जूम करके और डिटेल देना चाहो, उसके बाद आप, आप टेक्स्ट दो तो उसको वो भी डिटेल में आ जाएगा। वो टेक्स्ट देना या फिर एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करना। आप एक बेस शेप तो क्रिएट कर लिए, बट उसके बाद एक्स्ट्रा बटन्स डालना या फिर कुछ अलग अलग तरह के डिज़ाइंस देना इस तरह से, वो सारे चीज़ें। फिर रफनेस और मेटालिक के साथ खेलना, कहाँ रफनेस होगा कहाँ मेटालिक होगा, लाइटिंग कैसा आना चाहिए कि लुक अच्छा दे वो ऑब्जेक्ट, फिर किस तरफ से रेंडर निकालेंगे कि एकदम रियलिस्टिक फील देगा। तो ये सब आते हैं आपका मॉडल को रियलिस्टिक बनाने के तरफ। लाइक बेस मॉडल आपने क्रिएट कर लिया, अब उसके ऊपर आप कितना और एडवांस लेवल का डिटेल दे सकते हो उस बेस मॉडल के बाद, उस पर प्लस टेक्सचर पे, टेक्सचर पे आप और कितना डिटेल दे सकते हो टेक्सचरिंग करने टाइम पे, प्लस लाइटिंग करने टाइम पे आप किस किस आप लाइटिंग के अलग अलग तरह के एलिमेंट्स के साथ खेल के कितना एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। फिर लाइटिंग के साथ खेल लिया आपने मान के चलते, फिर रेंडरिंग में अलग अलग तरफ से कैमरा शॉट से लेके देखो कि अलग अलग तरफ से कैसा कैसा रेंडर आता है, वो सब आप देख सकते हो। तो वो हर एक चीज़ मैटर करता है। आप बेस मॉडल बनाने के बाद ऐसा नहीं कि हमारा जस्ट ये एक बेस मॉडल क्रिएट हो गया that's it base model create करने के बाद हमारा कहाँ कहाँ पे कैसा टेक्सचर है। लाइक like, अगर जूम आउट करके मैं दिखाऊँ तो यहाँ पे अलग अलग अल्टरनेट थ्री बम्पनेस है। थ्री बम्पनेस फिर अल्टरनेट 45 डिग्री पे थ्री बम्पनेस फिर अल्टरनेट 45 डिग्री पे थ्री बम्पनेस ऐसे ऐसे करके डिटेल फिर यहाँ पे एक इस तरह का ये है पैटर्न यहाँ पे ओपन ओपन करने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है बम्प हाइट हाइट मैप देके फिर यहाँ पे एरो बना हुआ है, ये सब आता है डिटेलिंग में। तो ऐसा नहीं कि जस्ट आपने एक शेप दे दिया तो काम हो गया। हर एक चीज़ पे ध्यान देना पड़ता है। आपने शेप दिया, फिर उसके अंदर और क्या क्या शेप शेप तो दे दिया, बेस शेप आपका कंप्लीट हो गया। उसके बाद आप और हाँ कितना डिटेल में जा सकते हो। फिर जब आप टेक्सचरिंग करने जाओ तो टेक्सचरिंग में आपने एक टेक्सचर डाल दिया, मान के चलते हैं ब्लैक टेक्सचर डाल दिया। अब ब्लैक में भी आपको देखना पड़ेगा कि आ, मतलब आपने टेक्सचर तो डाल दिया, उसमें टेक्सचर में भी हाइट मैप वगैरह है तो है। फिर अगर टेक्सचर आप कैसा चाहते हो, लेदर का चाहते हो, प्लास्टिक का चाहते हो, जैसे ये लेदर का है तो हमें लेदर का टेक्सचर देना है, तो लेदर में भी अलग अलग वेरिएशन होते हैं, तो हर एक चीज़ मैटर करती है। फिर लाइटिंग इफेक्ट, आप लाइट किस तरह से डालते हो वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ें होती है जो। और इसमें ये सब चीज़ें करने के लिए आप सिर्फ अगर बेस कलर चाहोगे, आपका बेस कलर सब कुछ है तो ऐसा नहीं हो सकता है। पीबीआर टेक्सचरिंग जो है इसके लिए बेस्ट है। आपको अगर अच्छा टेक्सचर चाहिए जो आपको रियलिस्टिक फील दे तो उसके लिए पीबीआर टेक्सचरिंग बहुत अच्छा चीज़ है कि आपको मतलब वो रियलिस्टिक, क्लोज टू रियलिस्टिक या रियलिस्टिक फील दे देता है। एक और क्वेश्चन है हमारे पास, what is rigging in three D animation. तो बेसिकली रिगिंग क्या होता है, जैसे आपने कुछ भी ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया, जैसे मान के चलते हैं हमने ये एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया, अब इसमें करना क्या होता है कि रिगिंग लाइक बोन्स ऐड करना। जैसे हमारे बॉडी में बोन्स होते हैं अलग अलग जगह पे अलग अलग तरह के बोन्स, वैसे इसमें बोन्स डालना, जितना जितना छोटा बोन्स होगा और जितना ज़्यादा बोन्स होगा उतना ये बॉटल फ्लेक्सिबल होगा। लाइक आप अगर मैं दिखाऊं तो मेरे उंगली में यहाँ पे तीन बोन्स होंगे, यहाँ पे तीन बोन्स होते हैं पूरे उंगली में तीन, यहाँ पे ये जो फोर फिंगर्स हैं इनमें हर एक में थ्री थ्री बोन्स होते हैं, ठीक है। इसमें टू बोन्स होते हैं। आप अगर एनाटॉमी अगर पढ़ पढ़ोगे गूगल पे या फिर देखोगे तो ये समझ लोगे। तो जो काम हमारा फिजिकल बॉडी में बोन्स का हमारा काम होता है वो सेम काम हमारा होता है वर्चुअल थ्री डी सॉफ्टवेयर में जो हम बोन्स डालेंगे उसका भी सेम काम होता है। बोन्स डालना बेसिकली हमारा काम होता है रिगिंग में इक्वल टू बोन बोन्स वगैरह डालना। हमें अगर कोई पार्ट को मोड़ना है ना, लाइक यहाँ पे हमने यहाँ पे हमने अगर थ्री बोन्स डाले ना, तो फर्स्ट बोन यहाँ पे, सेकंड बोन यहाँ पे, थर्ड बोन यहाँ पे, that means कि इनके बीच में जो गैप बना है वहाँ से वो फोल्ड हो सकता है। ऐसे एक बार फोल्ड हुआ, ये फिर यहाँ से ऐसे फोल्ड हुआ तो ये पूरा थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे मान के चलते सिर्फ टू बोन्स होता तो कैसे फोल्ड होता, यहाँ पे एक मान के चलते यहाँ तक एक बोन, यहाँ तक दूसरा बोन, तो कैसे फोल्ड होता, ये सिर्फ इतना फोल्ड होता, ठीक है। हम्म, ये सिर्फ इतना फोल्ड होता, इसके बाद ऐसे नहीं जाता। तो जितना ज़्यादा बोन्स, जितना छोटा बड़ा जैसे बोन, उतना ज़्यादा आपको फोल्डेबिलिटी मिलता है। तो इस बेस काम ही है रिगिंग का। जैसे हमारा ये हैंड है, ये हैंड ये पूरा, ठीक है, यहाँ से यहाँ से पूरा यहाँ तक एक बोन है, यहाँ से यहाँ तक दूसरा बोन है, फिर बाकी यहाँ से यहाँ तक का अलग बोन्स है जो भी है। तो फिलहाल हम यहाँ से यहाँ तक का जो दो बोन है उसका बात करते हैं। यही मैं अभी फिंगर्स के साथ बता रहा था, ये वाला पार्ट का जो मैंने बताया था कि अगर दो बोन्स होता तो कैसे काम करता ये, तो वही हमारा ये वाला चीज़ है कि अगर यहाँ पे सिर्फ एक सिंगल बोन होता तो हम इसे मूव नहीं कर पाते, हम इसे ऐसे ऐसे मूव करते। बट क्योंकि हमारा यहाँ पे एक और, अ, मतलब यहाँ पे दो बोन है और यहाँ पे हमारा बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट है, तो अब हम इसे मूव कर सकते हैं ऐसे। दो बोन्स है हमारे पास, that means कि यहाँ पे एक बोन यहाँ, एक बोन यहाँ। अब एक बोन होता तो सिर्फ ये ऐसे मूव करता, बट अब क्योंकि यहाँ पे दो बोन्स है तो हम इसे दो एंगल पे अलग-अलग तरह से घुमा सकते हैं। तो सेम इसके साथ यहाँ पे जस्ट मान के चलते हैं इसके अंदर सिर्फ सिंगल बोन है, तो अब ये सिर्फ किसी भी डायरेक्शन में घूमेगा घूमेगा तो पूरा ऑब्जेक्ट घूमेगा। बट इसमें मान के चलते हैं अगर दो बोन्स होता तो ये कुछ इस तरह से मूव कर सकता था। अगर मैं प्रॉपरली दिखाऊँ तो ये जो बॉटल है कुछ इस तरह से इत, इतना होता है इसके पास, इतना इसके पास फ्री ऑप्शंस होता है कि ये इस तरह से मूव कर सकता है किसी भी एंगल में। बट और अगर और एक्स्ट्रा हम इसमें बोन्स डालते, लाइक थ्री बोन्स डालते तो कुछ इस तरह का if animation हम कर सकते थे इसके साथ। तो बेसिकली रिगिंग का मतलब ये होता है ऑब्जेक्ट में बोन्स डालना। अब 3D Modelling, यहाँ पे क्वेश्चन आया है 3D Modelling और 3D animation में क्या डिफरेंस है। 3D Modelling में बेसिकली हम जस्ट एक मॉडल क्रिएट करते हैं और 3D animation में जस्ट सिंपल सा आंसर है कि 3D Modelling में हम जस्ट एक सिंपल सा ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे और 3D animation में क्या होगा कि हम इसमें बोन्स डालेंगे, उसके बाद इसमें एनिमेशन कराएंगे, अलग-अलग बोन्स डालेंगे, फिर अलग-अलग बोन्स के अलग-अलग नेमिंग करेंगे एंड then उसके साथ फिर एनिमेशन करेंगे जैसा करना था। जैसे आप कार्टून्स वगैरह अगर देखते होगे तो उसमें इस तरह की चीज़ें भी फोल्ड होती हैं और इस तरह की चीज, इस तरह की चीज़ें मतलब चलने फिरने लगती है। या फिर अगर आप डॉक्टर स्ट्रेंज का केप देखे होगे तो एक्चुअली उसमें होता क्या है कि उसका केप ऑटोमेटिकली मतलब हिलने लगता है, अपने हिसाब से उड़ता है। वो वैसा क्यों कर पाता है, लाइक डॉक्टर स्ट्रेंज को कभी कभार ऐसे टच कर पाता है, क्यों? क्योंकि उसमें उस पर्टिकुलर पार्ट पे, जस्ट इस पर्टिकुलर पार्ट पे इन यहाँ से यहाँ तक के बीच में I think ten to twenty bones लगाए ही होंगे उन्होंने, या फिर मतलब अपने हिसाब से मैं बता रहा हूँ, मैंने कुछ कहीं से देखा नहीं है, कुछ नहीं, मैं जस्ट एक इमेजिनेशन डाल रहा हूँ। या फिर टू टू थ्री बोन्स एक side two to three bones इस साइड से। तो इस तरह से वो कुछ इस तरह से मूवमेंट दे सकता है। उड़ने का तो वो उन्होंने एनिमेशन बना देता है, बना दिया है, बट जो ऐसे मूव करने का बात है, ऐसे मूव तो कोई नॉर्मल कार कपड़ा मूव करेगा नहीं। अगर हमें इस तरह से कुछ मूवमेंट दिखाना है विदाउट कुछ किए, तो या तो हमें ग्रीन स्क्रीन यूज़ करके हमें इसके साथ खेलना पड़ेगा, या फिर इसका थ्री मॉडल क्रिएट कर लेंगे, उसमें यहाँ पे अलग अलग जगह से स्केप में बोन बोन्स ऐड कर देंगे, ताकि जब हम ग्रीन स्क्रीन के थ्रू डॉक्टर स्ट्रेंज के पीछे जब ये केप लगाएँ तो ये ऑटोमेटिकली मूव करे। तो ये होता है हमारा difference between three D model and three D animation. Animation में भी दो तरह के एनिमेशन होते हैं, एक तो स्केलेटन डाल के, स्केलेटन मीन्स फिजिकल बॉडी में जैसा स्केलेटन का काम एंड फंक्शंस होते हैं, जैसे फिजिकल बॉडी में जो जो फंक्शंस होते हैं वैसे ही वर्चुअल सॉफ्टवेयर में भी फंक्शंस होते हैं स्केलेटन के, सेम, कोई डिफरेंस नहीं है। अगर आप बायोलॉजी पढ़ोगे तो आपको स्केलेटन का फीचर्स पता होगा, मसल्स का पता होगा, तो जो मसल्स और बोन्स वगैरह जो फिजिकल लाइफ में पॉसिबल है वो सेम काम सॉफ्टवेयर में अलग अलग चीज़ें काम करती है, वैसे ही बोन्स हैं हमारे इसमें। What is U UV maps, अब ये हमारा अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, अब इसमें यूवी मैप्स क्या होते हैं? यूवी मैप्स बेसिकली ये होते हैं कि हमारा कोई भी थ्री डी ऑब्जेक्ट को हम एक सिंपल से प्लेन पे कितने अच्छे तरह से फ्लैट कर सकते हैं, ताकि उसका, उस पर जब हम बाद में टेक्सचर चाहें तो टेक्सचर कहीं स्ट्रेच ना हो। मैंने अपने बहुत बहुत सारे वीडियोस में डिस्कस किया है कि यूवी स्ट्रेच होने से क्या प्रॉब्लम होगा, यूवी स्ट्रेच नहीं होगा तो कितना अच्छा टेक्सचर दिखेगा। मैं फिर से एक बार बता दे रहा हूँ कि यूवी मैप्स जो होते हैं हमारे, उसमें होता है कि हमारा जो बेस मॉडल है, ये जो हमारा यूवी में मैप्स में बेसिकली होता है कि ये जो हमारा बेस मॉडल है, इसका आपको यूवी दिख जाएगा कि कहाँ कहाँ गड़बड़ी है। अब आप उसको जितना अच्छे तरह से मतलब फिक्स करोगे उतना आपका टेक्सचर समझ लो उतने अच्छे तरीके से प्लेस होगा। लाइक बैग का बात करते हैं, इस बैग का टेक्स, इस बैग को अगर मेरे को अनरैप करना रहा तो मैंने पिछले बार भी एग्जांपल दिया था, इस बार भी एग्जांपल दूंगा कि हम काटेंगे यहाँ से, सिर्फ जस्ट यहाँ से काटेंगे तो ये एक प्रॉपर खोले खोलेंगे जब इसे तो प्रॉपर फ्लैट की तरह खुल जाएगा, जस्ट इस तरह का कुछ खुल जाएगा। तब हम जब इस पर टेक्सचरिंग चढ़ाएंगे तो कुछ इस तरह का अच्छा सा टेक्सचर चढ़ेगा इस पर, जैसे आप रिंकल्स वगैरह देख रहे होगे, लेदर पे जो रिंकल्स होते हैं या स्टिचेस वगैरह देख रहे हो तो प्रॉपरली आ सकते हैं। तो ये होता है, आप यूवी मैप्स जितने अच्छे से फिक्स करोगे, बेस काम होता है। अगर आप यूवी सब कुछ मॉडल पे अगर आप काम कर लियो, यूवी मैप्स पे अगर आपने कुछ गलती कर दिया तो आगे प्रॉब्लम आना ही आना है। तो आगे प्रॉब्लम ना आए Texturing करने टाइम तो हम पहले यूवी मैप्स पे यूवी मैप्स को अच्छे से फिक्स करते हैं। जितना कॉम्प्लेक्स मॉडल होगा उतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स यूवी मैप होते जाएगा। तो हमें यूवी मैप को फिक्स करना है किसी भी हालत में होता है। तो ये मैंने बताया था, आप पिछली वीडियो भी देख सकते हो या फिर अगर आपको इस वीडियो से और अच्छे से एक्सप्लेन हो गया होगा तो अच्छी बात है। अब बात करते हैं what is the difference between low poly model and high poly model. ये अभी तक का अच्छा क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है जो हम मेरे से पूछा गया। तो बेसिकली अभी जो मैंने बताया था कि माउस के बारे में, माउस दिखा के बताया था, पिछले कुछ क्वेश्चन था जहाँ तक मेरे को याद है कि पता नहीं मेरे को मैं साथ भूल गया, सॉरी भूलने के लिए, बट मैं बता दूं फिर से कि लाइक आपने एक ऑब्जेक्ट, हाँ कि मतलब एक वेल डिटेल्ड रियलिस्टिक मॉडल कैसे बनाए, उसमें मैंने जो एग्जांपल दिया था सेम एग्जांपल मैं इसमें दूंगा। आप एक बेस शेप बना ले, एक बेस शेप बना लेते हो ना एक बार, तो वो हो जाएगा आपका लो पॉली। उसको आप जितना लो पॉली रख सकते हो उतना रखो, उसमें कोई ज़रूरत नहीं हाई, हाई डिटेल्स डालने का। आपने मान के चलते हैं ये एक बेस शेप क्रिएट कर लिया, ठीक है, अलग अलग डायमेंशन से आप देख लो। अब मान के चलते हैं आपने बेस शेप क्रिएट कर दिया, उसमें कोई ज़रूरत नहीं है ये एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करने की, एक्स्ट्रा पार्ट्स ऐड करने की, या फिर ये ऐड करने की, या फिर इधर से ये यूएसबी टाइप सी वाला पार्ट ऐड करने का, या फिर ये वाला बूमरैंग ऐड करने का। आपको जस्ट एक शेप बनाना है। आपका फर्स्ट एक शेप बन गया तो इस मैश का डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करना और उसे कहीं और मूव नहीं करना है। जहाँ पे आपका जो पहला लो पॉली मॉडल था उसी जगह पे रखना है, और जो दूसरा जो आपने डुप्लीकेट किया है अपने मॉडल को उस पर अब काम करना है। अब उस पर काम क्या करना है, आप बोलो काम ये करना है कि उस पर इस तरह के जो डिटेल्स हैं अब वो ऐड करना शुरू करना है। इस तरह के जो डुप्लीकेट जो फर्स्ट वाले पे नहीं करने थे अब वो सेकंड वाले पे करना है। अभी मैं आपको क-, करके दिखाऊंगा, पूरा करके नहीं दिखाऊंगा, पूरा मैं इन फ्यूचर या फिर, हाँ इन फ्यूचर मैं आपको दिखाऊंगा कि पूरा काम कैसे करते हैं, हाई पॉली लो पॉली वाला काम पूरा कैसे करते हैं। तो ये हो गया, हम अब इसमें डिटेल डालेंगे, फिर यूवी मैप्स के थ्रू नेमिंग करेंगे वैसा। तो अभी मैं एक एग्जांपल देता हूँ Blender पे काम करके कि कैसे क्या मैं बोल रहा हूँ। लाइक अभी मैं सिर्फ जस्ट एक क्यूब लेता हूँ, ठीक है, इस पर मैं कोई काम नहीं करूँगा, ठीक है, ये जहाँ है वहीं रहेगा। अब एक डुप्लीकेट, इसका शिफ्ट डी प्रेस करके इसको डुप्लीकेट करूँगा, जैसा कि आप देख सकते हो क्यूब और क्यूब वन क्रिएट हो गया। तो पहला वाला क्यूब का नाम हम रख देंगे क्यूब अंडरस्कोर लो, ये याद रखना जरूरी है, आप, आपका ऑब्जेक्ट का नाम कुछ भी हो, उसके बाद अंडरस्कोर लो, और उसके बाद अच्छा पहले मैं एक काम करता हूँ, नेमिंग भी छोड़ देता हूँ अभी, पहले जस्ट आपको काम करके दिखाता हूँ। तो पहला वाला क्यूब जो है उसको हम हाइड कर देंगे, ठीक है। जो दूसरा वाला क्यूब है इस पे हम अपना अब काम करना स्टार्ट करेंगे।
इस पे हम करेंगे क्या, इस पे दूसरे वाले जो क्यूब थे, पहला वाला क्यूब को, को तो जस्ट हमने हाइड कर दिया अभी के लिए। दूसरे वाले पे क्या करना है, हम अब इस पे डिटेल्स डालना शुरू करेंगे। जो मैंने डिटेल्स का बात किया था यहाँ पे कि ये सारे डिटेल्स में ऐड होते हैं, ये डिटेल्स पे ऐड होता है, यहाँ पे ये पार्ट डिटेल्स पे, ये पार्ट डिटेल्स में आता है, ये सारे चीज़ें हम सेकंड वाले क्यूब पे काम करेंगे। तो पहले तो कंट्रोल बी प्रेस करके अलग-अलग चीज़ें मैं ऐड करूँगा, लाइक ये हो गया इस तरह का, फिर कंट्रोल आर प्रेस करके ब्रिज किया, ये किया, कुछ भी मैं मतलब जो डिटेल वाला काम होता है वो सेकंड वाले पे करूँगा। तो ये हो गया हमारा ई से एक्सट्रूड इनसाइड, इस साइड भी सेम कर देते हैं, ठीक है, ई से एक्सट्रूड अंदर के साइड, ओके। तो ये ये हमारा हो गया डिटेल्ड ऑब्जेक्ट, ठीक है। पहला वाला जो हमारा था ये लो पॉली ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब इसको हाइड कर देते हैं लो पॉली को, और ये हाई पॉली ऑब्जेक्ट है। अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस कैसे करेंगे, कुछ भी आपका, आपका नाम कुछ भी रहे, जैसे मेरा यहाँ पे क्यूब नाम है, कोई दिक्कत नहीं, बट उसके बाद जैसे कि ये इस पे कोई डिटेलिंग का काम नहीं किया मैंने, तो अंडरस्कोर लो, ठीक है, जिस पे हम डिटेलिंग वाला काम करेंगे उस पे अंडरस्कोर हाई लिखेंगे, ठीक है। तो अब क्यूब अंडरस्कोर लो को हम हाइड कर देते हैं और, अ, ज़ीरो ज़ीरो वन को ऑन कर देते हैं। यहाँ पे क्यूब अंडरस्कोर हाई लिख देंगे क्योंकि इस पे हाँ, हम काम किए हैं अच्छा वाला। तो ये हो गया। अब ये होता है डिफरेंस, मतलब आपका लो पॉली, लो पॉली में हम कोई काम नहीं करते, बेसिकली लो पॉली में हम एक बेस शेप दे देखते हैं कि हाँ हमारा कुछ इस तरह का दिखेगा, और जो हाई पॉली होता है उस पर हम अपना जो जनरल काम होता है वो करेंगे, लाइक कुछ स्कल्पटिंग करना रहा उस शेप में, या फिर कुछ क्रैक्स डालने रहे, या कुछ इस तरह का कुछ इफेक्ट क्रिएट करना रहा, वो सारे हम हाई पॉली पे क्रिएट करते हैं। तो ये डिफरेंस होता है high poly low poly model में। डिटेल्ड काम करना जिसको बोलेंगे वो हाई पे करेंगे, और सिंपल सा एक बेस शेप देने वाला काम लो पॉली में आएगा। ओके, तो अब एक और अच्छा वाला, क्या बात है आजकल बहुत अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं। अब एक और अच्छा वाला क्वेश्चन आया है कि इंडस्ट्री में, इन थ्री डी इंडस्ट्री में नॉर्मल फाइल्स जो हमारा माया का से जो आप फाइल एक्सपोर्ट करते हो तो एम बी या एम ए फाइल में एक्सपोर्ट होता है, Blender से एक्सपोर्ट करते हो तो डॉट ब्लेंड में होता है। तो वैसे अगर यूनिवर्सल फॉर्मेट अगर हुआ इंडस्ट्री लेवल पे हम कौन-कौन सा फॉर्मेट यूज़ करते हैं थ्री डी ऑब्जेक्ट को एक्सपोर्ट करने के लिए, तो हो गया ओ बी जे और एफ बी एक्स, ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके बाद एस टी एल, कोलाडा और पी एल वाई फाइल आता है।
तो ओ बी जे और एफ बी एक्स हर जगह काम आता है, और एस टी एल, कोलाडा और पी एल वाई कुछ कुछ जगह पे, जैसे कि आपका प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग वगैरह साइड पे आपका काम आता है, बट ये भी काम आता है। बट मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जहाँ पे आप जाओगे ओ बी जे और एफ बी एक्स फाइल काम आता है। आ, तो ये हो गया यूनिवर्सल एक्सपोर्ट की किस किस फाइल फॉर्मेट में आप एक्सपोर्ट कर सकते हो अपने फाइल्स को। तो और अभी एक और एक नया फॉर्मेट पे लोग काम कर रहे हैं, लाइक जी एल बी और जी एल टी बी। तो बेसिकली आजकल कुछ कुछ जो प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग इंडस्ट्री है उसमें जी एल बी और जी एल टी बी जो फॉर्मेट होता है उस पर आजकल लोग फोकस कर रहे हैं। वो क्यों काम आता है? वो इसलिए काम आता है क्योंकि आप आप अपने वेब ब्राउज़र पे ही देख सकते हो कि थ्री डी मॉडल कैसा दिख रहा है और टेक्सचर कैसा दिख रहा है। ऐसा कुछ वेबसाइट होता है जो जी एल बी और G L T B file को प्रीव्यू करने का काम करता है कि आपका मॉडल ये है, टेक्सचर उस पर ऐसा चढ़ा हुआ है। तो ये ये सारे काम आपके डिज़ाइनिंग एरिया में चल जाते हैं। जो लोग डिज़ाइनिंग करते हैं, थ्री डी डिज़ाइन करते हैं कपड़े या फिर फर्नीचर्स वगैरह, जी एल बी और G L T B file use करते हैं ताकि वो डायरेक्टली वेब पे ही देख लें, उनको ज़्यादा बार बार इंपोर्ट एक्सपोर्ट ना करना पड़े फाइल के फॉर्मेट को, और डायरेक्टली देख के वो अपना काम निकाल ले। तो ये भी एक नया फॉर्मेट अभी है जो अभी जस्ट रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है और अभी इंडिया में लोग यूज़ करते हैं स्टार्टिंग करना, जी एल बी और G L T B use करना। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर।